अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अब तक हम ये सीख चुके हैं कि algebra क्या होता है और वो algebraic expressions जिनमें Addition और Subtraction हो रही हो उन्हें किस तरह लिखा जाता है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो परेशानी की कोई बात नहीं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप पहले वो वीडियोस देख सकते हैं। और हमारा आज का एजेंडा ये है कि हमने वो algebraic expressions लिखना सीखने हैं जिनमें multiplication और division इन्वॉल्व होती है। तो फिर आइए शुरू करते हैं। इस मकसद के लिए जिस बुक का इस्तेमाल हम कर रहे हैं वो है Primary Mathematics। इसका चैप्टर है 3, Introduction to algebra. हमारा पहला सवाल है, there is P M L of juice in each glass. एक जूस का ग्लास है जिसमें पी एम एल जूस है। How much juice is there in 4 glasses? अगर मेरे पास ऐसे 4 ग्लासेस हैं जिन चारों में पी एम एल जूस है, तो मेरा सवाल ये है कि 4 ग्लासेस में टोटल कितना जूस मौजूद है। आपको पता है कि अगर कोई वैल्यू मल्टीपल टाइम्स रिपीट कर रही होती है तो हम उस सूरत में कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं? Multiplication का ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। यहाँ पे P रिपीट हो रहा है 4 टाइम्स, तो हम लिख सकते हैं 4 टाइम्स P, राइट? Algebra में इसी बात को मैं इस तरह भी रिप्रेजेंट कर सकती हूँ, 4P। याद रखिए कि algebra में जब किसी वैल्यू, किसी कांस्टेंट वैल्यू और वेरिएबल के दरमियान कोई ऑपरेटर मौजूद ना हो तो बाय डिफॉल्ट उनके दरमियान जो ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा होगा वो होगा multiplication का ऑपरेशन। और ये भी याद रखिए कि ऐसा करने पे आप पहले नंबर लिखेंगे और बाद में वेरिएबल, यानी आप 4p लिखेंगे तो वो सही होगा, लेकिन आप P4 नहीं लिख सकते, वो गलत माना जाएगा। So there are 4 P M L juice in 4 glasses. एक ग्लास में अगर पी एम एल जूस था तो 4 ग्लासेस में 4 पी एम एल जूस है। Next question, in a basket there are Q apples and twice as many oranges as apples. In a basket there are Q apples. कितने एप्पल्स हैं? क्यू एप्पल्स हैं। अच्छा, कुछ लोग इसे ये गलती करते हैं कि यहाँ पे इस क्यू को 9 पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो ये 9 नहीं है, क्योंकि अगर ये 9 हो तो ट्वाइस एज मैनी ऑरेंजेस, इसका मतलब 18 ऑरेंजेस हो गए। जबकि algebra में तो क्वांटिटी अननोन होती है, तो अगर यहाँ पे सारी वैल्यूज नोन होंगी तो फिर ये algebraic expression नहीं रहेगा। So this is Q, right? Apple Q है and twice as many oranges as apple, ठीक है। ऑरेंजेस कितने हैं? ट्वाइस। ट्वाइस का मतलब है डबल, यानी कि आपने किससे मल्टीप्लाई करना है? 2 से मल्टीप्लाई करना है क्यू को। How many oranges are there? There are 2 Q oranges. Apple से 2 टाइम्स ज्यादा।
Write an algebraic expression for each of the following. Explain your answer. Multiply A by 7. A को मल्टीप्लाई करना है जनाब 7 से, तो हम लिखेंगे A times 7, 7a ऐसे भी लिख सकते हैं। Multiply 3 by B, 3 को मल्टीप्लाई करना है B से, जिसे हम algebra में 3b भी लिख सकते हैं। 9 ग्रुप्स ऑफ C, अब ये वो कीवर्ड है ग्रुप्स जो आपको बता रहा है कि यहाँ पे multiplication का ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। 9 ग्रुप्स हैं सी के, यानी 9 टाइम्स सी आ रहा है, 9c। 5 times, another keyword times, groups, times, product, multiply, all these give you an hint कि आपने multiplication का ऑपरेशन परफॉर्म करना है। 5 टाइम्स डी, जिसे आप 5d भी लिख सकते हैं। There are x peanuts in a packet. एक पीनट का पैकेट है जिसमें कितनी पीनट्स हैं? X पीनट्स हैं। How many peanuts are there in 10 packets? अगर एक पैकेट में x पीनट्स हैं तो 10 पैकेट्स में 10 टाइम्स x पीनट्स होंगी, जिसे आप 10x भी कह सकते हैं। A ribbon is r centimeter long. एक रिबन है जो r सेंटीमीटर लॉन्ग है। It is cut, it is cut into 3 equal parts. Cut से आपको क्या हो रहा है कि इस रिबन को आपने डिवाइड कर दिया है 3 इक्वल पार्ट्स में। What is the length of each part? यहाँ पे कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होता हुआ नजर आ रहा है? एक बड़ी चीज को आपने डिवाइड कर दिया है, पार्ट्स छोटे कर दिए हैं। इस एक पार्ट की लेंथ आपको मालूम करनी है, तो ये एक पार्ट किस तरह की लेंथ किस तरह से मालूम करेंगे? आर डिवाइडेड बाय 3, जिसे algebra में इस तरह भी रिप्रेजेंट करते हैं। So the length of each part is r divided by 3 centimetre. Tom has T stems. Tom के पास कितनी स्टेम्स हैं? टी स्टेम्स हैं। He puts an equal number of stamps in 5 albums. उसके पास टी स्टैम्प्स हैं जिसे उसने 5 एल्बम्स में लगाया है इक्वल, हर एल्बम में इक्वल नंबर ऑफ स्टैम्प्स आए हैं, ठीक है। तो यहाँ वो क्या कर रहा है, टी स्टैम्प्स को डिवाइड कर रहा है एल्बम्स में, राइट। पहली एल्बम, दूसरी एल्बम, तीसरी एल्बम, चौथी और पांचवी album. How many stamps are there in each album? T divided by 5, ठीक है, जिसे आप इस तरह भी रिप्रेजेंट कर सकते हो algebra में। So there are T divided by 5 stamps in each album.
There are two W cupcakes in a box. ठीक है, एक बॉक्स है जिसमें टू डब्ल्यू कपकेक्स हैं। Seven children share the cupcakes equally. आपने इन कपकेक्स को डिवाइड किया है, डिस्ट्रीब्यूट किया है, डिवाइड किया है, शेयर कर रहे हैं सात बच्चे। How many cupcakes will each child receive? एक बच्चे के हिस्से में कितने कपकेक्स आएंगे? अगेन बहुत आसान, यहाँ Division का ऑपरेशन हो रहा है। आपके पास टू डब्ल्यू कपकेक्स थे जिन्हें आप डिवाइड कर रहे हो सेवन बच्चों में। ठीक है, so each child will receive 2W divided by 7 cupcakes. Write an algebraic expression for each of the following. Explain your answer. Divide A by 2. अच्छा, अब हमें ये बात जहन में रखनी है कि सब्ट्रैक्शन की तरह Division भी कम्यूटेटिव नहीं होती, तो इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि कौन सी वैल्यू को किस वैल्यू से डिवाइड कर रहे हैं, कौन डिवाइड हो रहा है, किससे डिवाइड हो रहा है। तो यहाँ पे डिवाइड ए, ए को डिवाइड करना है टू से, A divided by two, which can be written like this in algebra. Divide five by seven, five को डिवाइड करना है सेवन से। डिवाइड सी, सी को डिवाइड करना है इनटू फाइव इक्वल ग्रुप्स, यानी कि फाइव से डिवाइड करना है, C divided by five. Divide D plus one, D plus one यानी डी और वन के सम को डिवाइड करना है इनटू नाइन इक्वल ग्रुप्स, नाइन से। अब जो एक्सप्रेशन मैंने लिखा है, क्या मैंने सही लिखा है? अगर आप जरा सा रिकॉल करें, ऑर्डर ऑफ ऑपरेशंस में हमने ये समझा था कि Division के ऑपरेटर की प्रायोरिटी ज्यादा होती है बनिस्बत Addition और Subtraction में। तो यानी कि जो एक्सप्रेशन हमने लिखा हुआ है, इस केस में पहले वन डिवाइड होगा नाइन से और उसका आंसर प्लस होगा डी से। हमें तो ये नहीं करना था, हमें तो पहले डी और वन को ऐड करना है और उस आंसर को डिवाइड करना है नाइन से। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, d प्लस वन को एंक्लोज कर देंगे विद इन दी ब्रैकेट्स। आपको पता है ना, सबसे पहले ब्रैकेट्स के विद इन जो चीज होती है वो सॉल्व होती है और उसके बाद उसका आंसर डिवाइड होगा नाइन से, और it can be written like this. Four children share P chocolates equally. ठीक है, चार बच्चे हैं जिनमें पी चॉकलेट्स शेयर हो रही हैं, तकसीम हो रही हैं। कितनी चॉकलेट्स हैं? पी चॉकलेट्स हैं। ठीक है, डिवाइड, डिवाइड क्यों कर रहे हैं यहाँ पे? आपको अगर आप Urdu में ट्रांसलेट करके अपने क्वेश्चन को समझोगे ना तो आपको तमाम बातें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, पी चॉकलेट्स आप तकसीम कर रहे हो यानी डिवाइड कर रहे हो, बांट रहे हो, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो। Among four kids they share P chocolates equally. How many chocolates does each child get?
ठीक है, एक बच्चे के हिस्से में कितनी चॉकलेट्स आएंगी? P chocolates divided by 4. ठीक है, each child will get P divide by 4 chocolates. तो ये तो था जनाब हमारा आज का लेसन, जिसमें हमने सीखा कि वो algebraic expression जो multiplication और division हो रही होती है उन्हें कैसे लिखना है। उम्मीद करती हूँ कि आपको बातें समझ में आ रही होंगी, और अगर समझ आ रही हैं तो sadaf's classroom को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थम्स अप का बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है और हम आपके लिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते रहते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।